नमस्कार दोस्तों, unlock 5 की गाइडलाइंस को लेकर बहुत ही बड़ी खबर निकल के सामने आ रही है। देख सकते हैं unlock 5 की गाइडलाइंस 30 सितंबर 2020 को रात को जारी हो चुकी है। हम आपको बताने वाले हैं unlock 5 के अंतर्गत केंद्र सरकार ने किन किन चीज़ों को खोलने की अनुमति दी है और कौन कौन सी चीज़ें जो है अभी भी unlock 5 के अंतर्गत पूरी तरीके से बंद रहेंगी। लेकिन दोस्तों unlock 5 में हम बात करें, ज़्यादातर चीज़ें जो हैं खुल चुकी है जो काफ़ी लंबे समय से बंद थी। तो दोस्तों केंद्र सरकार ने जारी की unlock 5 की गाइडलाइंस। 15 अक्टूबर से 50 फीसदी क्षमता के साथ खुलेंगे सिनेमाघर। School कॉलेजों पर राज्य सरकार लेगी फैसला। एंटरटेनमेंट पार्क भी खोलने की इजाज़त दी गई। खिलाड़ियों के लिए खुल सकेंगे स्विमिंग पूल। समारोह में 100 से अधिक लोगों को आने की इजाज़त। इन तमाम बड़े-बड़े बदलावों के साथ unlock 5 की गाइडलाइन जारी की गई है, जिनके बारे में आज इस वीडियो में हम आपको विस्तार से बताने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
वीडियो के नीचे रेड सब्सक्राइब के बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर ले, पास में बेल या घंटे के निशान को दबा के ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर ले ताकि लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप सबसे पहले प्राप्त कर पाएं।
तो दोस्तों आपको बता दें, आज से पूरे भारत देश में unlock 5 जो है शुरू हो चुका है और unlock 5 में क्या-क्या खोला जाएगा और क्या-क्या बंद रहेगा, इसके बारे में आपको पल-पल की जानकारी इस वीडियो में आपको देने वाले हैं। तो दोस्तों केंद्र सरकार ने unlock 5 के लिए दिशा निर्देश जारी किए हैं। 15 अक्टूबर से खुलेंगे सिनेमा हॉल, इंटरटेनमेंट पार्क और स्विमिंग पूल। सिनेमा हॉल में आधी सीटों पर ही बैठ सकेंगे दर्शक। सूचना प्रसारण मंत्रालय अलग से जारी करेगा अपनी SOP. इसके अलावा दोस्तों आपको बता दें, कोरोना संक्रमण के बीच देश में आज से unlock 5 शुरू हो गया है और बुधवार को unlock 5.0 के लिए दिशा निर्देश जारी कर दिए गए हैं। त्योहारों के सीजन को देखते हुए सरकार ने unlock 5.0 में काफ़ी चीज़ों में छूट जो है वो बढ़ा दी है। इसके तहत सरकार ने cinema hall, entertainment park, swimming pool इन सभी को 15 अक्टूबर से खोलने की इजाज़त दे दी है, जो मार्च के महीने से बंद पड़े हुए थे। इसके अलावा दोस्तों आपको बता दें, हालांकि सिनेमा हॉल जो है अभी भी 50% क्षमता के साथ ही खोलने की इजाज़त मिल पाई है। इसके लिए अलग से सूचना प्रसारण द्वारा SOP जो है जारी की जाएगी। वहीं दोस्तों हम बात करें तो गृह मंत्रालय के दिशा निर्देशों के अनुसार जो सबसे बड़ी समस्या आ रही थी school, college और कोचिंग संस्थाओं को लेके, तो उनको लेके भी बहुत ही बड़ा बदलाव, बहुत ही बड़ी खुशखबरी निकल के सामने आ रही है। जिस तरीके से unlock 4 में स्कूलों को कुछ रियायत दी गई थी, कक्षा 9 से 12 तक की क्लासें जो हैं वो open की गई थी, लेकिन सबसे बड़ी समस्या आ रही थी वैकेंसियों को देखते हुए कोचिंग संस्था खोलने की मांग बार बार हो रही थी, लेकिन अब कोचिंग संस्था भी खुलने को लेकर बहुत ही बड़ा बदलाव किया गया है। गृह मंत्रालय के दिशा निर्देशों के अनुसार School और कोचिंग संस्थाओं को खोलने को लेकर 15 अक्टूबर के बाद राज्य सरकारें जो है अपने हिसाब से फैसला कर सकेंगी। हालाँकि इस दौरान भी माता-पिता की सहमति बहुत ही जरूरी होगी, यानी कि School, कोचिंग और संस्थाओं को खोलने को लेकर केंद्र सरकार ने राज्य सरकारों के ऊपर फैसला जो है डाल दिया है। राज्य सरकार चाहे तो अपने राज्य में School, college और कोचिंग खोल सकती है, लेकिन इसके लिए भी गार्जियंस की अनुमति जरूरी होगी। अक्टूबर से नवंबर तक होने वाले भारतीय त्यौहार जैसे जिसमें नवरात्रा हो गया, दशहरा हो गया, दीपावली हो गई, इनको लेके केंद्र सरकार ने मानक संचालन प्रक्रिया यानी कि SOP में इस बात का खास ध्यान रखा है कि लोग सं-, कोरोना संक्रमण से बचाव के साथ किस प्रकार से अपने इनका उपाय करते हुए त्योहारों को हर्षोल्लास के साथ मना सके, इसको ध्यान में रखते हुए SOP जो है जारी की जाएगी। आइए जानते हैं unlock 5.0 से जुड़ी कुछ अहम बातें, किन किन बातों के ऊपर फोकस unlock 5.0 में किया गया है। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करें तो केंद्र सरकार ने 15 अक्टूबर से सिनेमा हॉल, मल्टीप्लेक्स खोलने को मंजूरी दे दी है। इसके साथ ही खिलाड़ियों की ट्रेनिंग के लिए स्विमिंग पूल भी खोले जा सकेंगे। इसके अलावा दोस्तों हम बात करें तो unlock 5.0 की गाइडलाइंस में केंद्र सरकार ने 50% लोगों के साथ इंटरटेनमेंट पार्क को खोलने की भी इजाज़त जो है दे दी है। इसके अलावा दोस्तों हम बात करें तो केंद्र सरकार ने School और कोचिंग संस्थाओं को फिर से खोलने के लिए राज्य सरकारों को 15 अक्टूबर के बाद निर्णय लेने की छूट दी गई है। हालाँकि School और कोचिंग सेंटरों को दोबारा खोलने से पहले अभिभावकों की मंजूरी लेना अति आवश्यक होगा। unlock 5.0 में केंद्र सरकार ने कंटेनमेंट जोन में जारी सख्त लॉकडाउन जो है 31 अक्टूबर तक बढ़ा दिया है। उच्च शिक्षा संस्थानों में केवल पीएचडी और विज्ञान और प्रौद्योगिकी स्ट्रीम में स्नातकोत्तर छात्रों के लिए प्रयोगशाला और प्रयोगात्मक कार्यों की अनुमति दे दी है, जिसमें जिन्हें 15 अक्टूबर के बाद खोलने की इजाज़त दी जाएगी। इसके अलावा बात करें तो दोस्तों केंद्र सरकार की ओर से कहा गया है कि ऑनलाइन और दूरस्थ शिक्षा अब भी ऑप्शनल बना रहेगा, जहां School जो है ऑनलाइन कक्षाएं संचालित कर सकती है वो जारी रहेंगी। कुछ छात्र फिजिकल रूप से भी उपस्थित होने के बजाय ऑनलाइन कक्षाओं में भाग लेना पसंद करते हैं तो उन्हें ऐसा करने की अनुमति दी जाएगी। इसके अलावा जितने भी सामाजिक, शैक्षणिक, खेल, मनोरंजन, सांस्कृतिक, धार्मिक, राजनीतिक व अन्य कार्यक्रम हैं, वहां सिर्फ 100 लोगों को शामिल होने की मंजूरी जो है, इजाज़त जो है वो दी जाएगी। कंटेनमेंट जोन में रहने वाले लोगों के इन कार्यक्रमों में शामिल होने पर सख्त पाबंदी रहेगी। बिजनेस टू बिजनेस एग्जीबिशन में भी गृह मंत्रालय के दिशा निर्देशों के साथ मंजूरी जो है दे दी गई है। महाराष्ट्र में कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए लॉकडाउन जो है 31 अक्टूबर तक बढ़ा दिया गया है। हालाँकि 5 अक्टूबर से होटल, रेस्टोरेंट, फूड कोर्ट ये सभी जो है बारी बारी से 50 फ़ीसदी क्षमता के साथ खोले जा सकेंगे। स्कूलों के लिए कुछ दिशा निर्देश जारी किए गए हैं जिसके बारे में हर कोई जानना चाह रहा है। तो आपको बता दें, केंद्रीय शिक्षा मंत्री ने School शिक्षा और साक्षरता विभाग द्वारा जारी SOP के आधार पर School और college और कोचिंग संस्थाओं को फिर से खोलने के लिए राज्य सरकार और केंद्र शासित प्रदेश स्वास्थ्य और सुरक्षा सावधानियों के बारे में अपनी SOP तैयार करेंगे। जिन स्कूलों को खोलने की अनुमति दी जाती है, उन, उन्हें राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के शिक्षा विभागों द्वारा जारी होने वाली SOP का बिल्कुल अनिवार्य रूप से पालन करना होगा। इसके अलावा दोस्तों हम बात करें तो मंत्रालय ने कहा कि शिक्षा मंत्रालय के तहत उच्च शिक्षा विभाग हो गए, college हो गए, उच्च शिक्षा संस्थान जैसे कोचिंग, इनको खोलने के साथ समय पर स्थिति के आकलन के आधार पर गृह मंत्रालय से परामर्श कर निर्णय ले सकते हैं। हालाँकि विज्ञान और प्रौद्योगिकी विषय में पीएचडी व स्नातकोत्तर छात्रों के लिए उच्च शिक्षा संस्थानों को 15 अक्टूबर से खोलने की अनुमति दी गई है। विज्ञान और प्रौद्योगिकी में प्रयोगशाला और प्रायोगिक कार्यों की भी आवश्यकता होती है, तो इनको खोलने के लिए भी यहाँ पे कुछ छूट दी गई है। निरुद्ध क्षेत्रों में अभी भी जो है इकतीस अक्टूबर तक लॉकडाउन जो है सख्ती से लगा रहेगा और सख्ती से पालन करने को कहा गया है। इसके अलावा दोस्तों हम बात करें, इससे पहले सरकार ने एक सितंबर से हुए unlock 4 के अंतर्गत सबसे पहले मेट्रो सेवाओं को शुरू करने की इजाज़त दी गई थी। उसके अलावा कक्षा 9 से 12 तक के स्कूलों को खोलने की इजाज़त दी गई थी और 100 व्यक्तियों की अधिकतम सीमा जो है सार्वजनिक स्थानों पर एकत्रित होने के लिए 21 सितंबर से इन सभी चीज़ों को खोलने की इजाज़त दी गई थी। लेकिन दोस्तों अब हम बात करें तो सरकार ने स्पष्ट कर दिया है कि अब जो है जितनी भी गतिविधियाँ जो पहले से बंद थी, चाहे वो सिनेमा हॉल, कोचिंग हो, college हो, या फिर हम बात करें किसी भी प्रकार का इंटरटेनमेंट पार्क हो या फिर कोई भी सांस्कृतिक कार्यक्रम हो, इनके अंतर्गत सभी की छूट दी गई है। लेकिन दोस्तों इस ये जो गाइडलाइंस है ये लागू होंगी 15 अक्टूबर से। 15 अक्टूबर तक अभी भी जो है सुचारू रूप से उसी तरीके से लागू रहेगा, लेकिन 15 अक्टूबर के बाद ये सभी चीज़ें जो है बारी-बारी से शुरू की जाएंगी, वो भी पूरी तरीके से सावधानी बरतते हुए। तो दोस्तों unlock 5.0 के अंतर्गत काफ़ी चीज़ों में छूट दी गई है। तो आपको किस चीज़ के बारे में सबसे अच्छा मोमेंट लगा गवर्नमेंट का कि ये चीज़ वाकई में खुलनी चाहिए थी, इसके बारे में कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। जो सरकार ने जो जो चीज़ें खोली है, चाहे वो सिनेमा हॉल हो, इंटरटेनमेंट पार्क हो, स्विमिंग पूल हो, कोचिंग हो, college हो, या फिर हम बात करें किसी भी प्रकार की जो है एजुकेशन डिपार्टमेंट हो, या फिर कोई भी सांस्कृतिक कार्यक्रम में 100 लोगों की इजाज़त हो, तो इनमें से आपको कौन सा मूवमेंट सबसे अच्छा लगा उसके बारे में कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और इसी प्रकार से सरकार की अनलॉक के बारे में पल पल की अपडेट पाने के लिए School, college और कोचिंग संस्थाएं जो हैं किस प्रकार से किन गाइडलाइंस का पालन करते हुए खोली जाएंगी, इसके बारे में अगर आपको वीडियो जाना है तो आप इस वीडियो के नीचे रेड सब्सक्राइब के बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास में बेल या घंटे के निशान को दबा के ऑल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लें ताकि इसी प्रकार से एजुकेशन से रिलेटेड वीडियो आप सबसे पहले नोटिफिकेशन के माध्यम से देख पाएँ। और जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंटों तक ये जानकारी पहुँच सके। मिलेंगे इसी प्रकार से एक और लेटेस्ट वीडियो अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। Thanks for watching this video. Please like, share and subscribe this YouTube channel.